तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है। What are outside raw materials used by an organism. अब आप यहाँ पे समझ रहे होंगे जो यहाँ पे रॉ मटेरियल्स है वो यहाँ पे कच्चे पदार्थ की बात हो रही है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे रॉ मटेरियल्स का मतलब यहाँ पे जो नेचुरल सबस्टेंस होते हैं उसको भी बोला जाता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे जो organism होते हैं यहाँ पे कौन से नेचुरल सबस्टेंस को यूज़ करते हैं जो यहाँ पे उनको बाहर से मिलते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले ऑटोट्रॉपिक organism. ऑटोट्रॉपिक organism यहाँ पे कौन होते हैं? जो यहाँ पे प्लांट्स होते हैं, जो यहाँ पे खुद का खाना बनाते हैं, उनको यहाँ पे क्या बोला जाता है? ऑटोट्रॉपिक organism बोला जाता है। और ये बाहर से कौन सा मटेरियल लेते हैं? ये बाहर से लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, वाटर लेते हैं और यहाँ पे क्या लेते हैं? मिनरल्स लेते हैं, जो कि इनको यहाँ पे रूट से मिलता है, यहाँ पे सॉइल से मिलता है। और उसके साथ साथ यहाँ पे सनलाइट लेते हैं। सनलाइट से यहाँ पे ये क्या करते हैं? केमिकल रिएक्शन करते हैं जिससे कि अपना खाना बना सके। और उसी प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोला जाता है? फोटोसिंथेसिस बोला जाता है। तो यहाँ पे जो ऑटोट्रॉपिक organism है वो यहाँ पे बाहर से कौन-कौन सा मटेरियल लेते हैं? वो यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, वाटर लेते हैं और मिनरल्स लेते हैं और सनलाइट लेते हैं। क्या करने के लिए? खाना बनाने के लिए। और उसी प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोला जाता है? फोटोसिंथेसिस बोला जाता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हेटरोट्रॉपिक organism, जो यहाँ पे खुद का खाना नहीं बनाते हैं, जैसे कि एनिमल्स हो गए और ह्यूमन बींग्स हो गए। ये खाना कहाँ से लेते हैं? ये खाना लेते हैं ऑटोट्रॉपिक organism से, जो यहाँ पे क्या करते हैं? खाना बनाते हैं। तो एक तरह से हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं? रेडीमेड ऑर्गेनिक फूड ले रहे हैं। और ये किस लिए लेते हैं? अपने आप को ग्रो करने के लिए, डेवलप करने के लिए, प्रोटीन को सिंथेसाइज करने के लिए और बाकी ज़रूरी सबस्टेंस अपनी बॉडी को देने के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं? फूड लेते हैं ऑटोट्रॉपिक organism से। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके लास्ट पॉइंट की। Most of the organism use oxygen of air as outside material for breaking down food and releasing energy for themselves in a process called respiration. तो यहाँ पे ज़्यादातर जो organism होते हैं वहाँ पे क्या करते हैं? रेस्पिरेशन की प्रोसेस करते हैं। और उस रेस्पिरेशन के प्रोसेस से वो आउटसाइड यहाँ पे कौन सा नेचुरल सबस्टेंस लेते हैं? वो यहाँ पे लेते हैं ऑक्सीजन। तो वो यहाँ पे क्या करते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं, उसको यूज़ करके वहाँ पे वेस्ट मटेरियल जो पास करते हैं वो यहाँ पे क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है। बट हमें वहाँ पे ये चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे पूछा क्या गया है कि हम बाहर से क्या ले रहे हैं। तो यहाँ से हम बाहर से क्या ले रहे हैं? यहाँ से हम बाहर से ले रहे हैं ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन कहाँ पे प्रेजेंट होता है? एयर में प्रेजेंट होता है। और इससे हमारा क्या होता है? इससे जो हम फूड लेते हैं उसका ब्रेकडाउन होता है, मतलब वहाँ पे डाइजेशन के प्रोसेस में जो रेस्पिरेशन का सबसे बड़ा रोल होता है। होप आपको ये वाला आंसर भी यहाँ पे समझ में आ गया होगा। इस आंसर में हमें सिर्फ ये बताना था कि हम बाहर से कौन-कौन से सबस्टेंस लेते हैं और उनका यहाँ पे क्या यूज़ है वो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।